आपका स्वागत है जीवन में हम प्रकाश बाहर डूंगते हैं लेकिन प्रकाश तो हमारे भीतरी है इसे बाहर डूंगने की आवश्यक्ता नहीं अपदीपो भव महात्मा बुद्ध के अंतिम शब्द पूरे विश्व के लिए एक संदेश बन गए महात्मा बुद्ध अपने जीवन के अंतिम शनों में अंतिम दिनों में थे वित्यू उनके बिलकुल करीब थी उस समय उनके बहुत प्रिय शिष्य आनंद जिनको जब पता चला कि महात्मा बुद्ध अब हमारे बीच में नहीं रहेंगे उन्होंने रोना शुरू कर दिया और उनकी आवास सुनकर महात्मा बुद्ध ने दूसरे शिष्य से पूछा कि ये रोने की आवाज क्यूं आ रही है शिष्य ने बताया कि आनंद रो रही है महात्म बुद्ध ने उसको अपने पास बुलाया और उनसे रोने का कारण पुछा आनंद ने कहा कि मैं इसलिए रो रहा हूँ मुझे इस बात का दुख है कि जब आप संसार में नहीं रहेंगे तो हमें प्रकाश कौन दिखाएगा महात्म बुद्ध ने जवाब दिया अप दीपो भव यानि कि आप प्रकाश को बाहर डूण रहे हैं लेकिन प्रकाश तो भीतरी है अप हम खुद ही दीपक बन जाएं हम खुद ही प्रकाश बन जाएं मनसा वाचा और कर्मना एक रत होकर हम जीवन में कारे करते चले जाएं अप दीपो भव का संदेश अंति उनका पूरे विश्व के लिए प्रेणा बन गया वास्तव में अगर हम देखें तो प्रकाश हमारे भीतर है बाहर नहीं क्योंकि जब हम अध्यात्मिक्ता की बात करते हैं तो आत्मा जिसको कहा ही गया है प्रकाश स्वरूप है शक्ति स्वरूप है और आनंद स्वरूप है तो उसको अगर हम महसूस करेंगे तो हमें प्रकाश ही महसूस होगा इसलिए हमें अपने जीवन को प्रकाशित करने के लिए हम स्वयम अपने भीतर लीडर को देखें और चुनें क्योंकि लीडर कहीं बाहर नहीं है, वो भीतर ही है, केवल मात्र उसे समझने की आवश्यक्ता है और पहचानने की आवश्यक्ता है स्वामी विवेकानन ने बहुत सुन्दर बात कही कि सारे दिन के अंदर हम उस लीडर से अवश्य बात करें Talk to yourself once in a day, otherwise you will be going to miss an excellent person within yourself इसलिए हमारे जीवन के अंदर खुशियां जितनी अधिक हम पाएंगे, उतनी अधिक हम दूसरों को दे सकेंगे अगर हम अंदरकार से प्रकाश की और आगे बढ़ते चले जाएंगे इसलिए आज से हम अपने जीवन को बहुत पवित्र, शुद, शक्तिशाली, स्वच विचारों से इतना शक्तिशाली बना देंगे कि हम अपने जीवन को उर्जावान बनाते हुए सभी को ये संदेश देते चले जाएंगे तो आईए आज से हम भी दर संकल्प लेंगे कि हम खुद अपनी भीतर की उर्जा को पहचानते हुए और महसूस करते हुए अपो दीपो भव यानि कि अपनी स्वेंप की लीडर्शिप क्वालिटीज को पहचानेंगे ओम शंती धन्यवाद हमारी यूट्यूब चैनल गौद्लिवूद स्टूडियो को सब्सक्राइब करें और साथ ही हर नए वीडियो के अपडेट के लिए बेल आइकन को क्लिक करें